तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि मिल्क पाउडर से kalakand कैसे बनाते हैं, दूध से कैसे बनाते हैं या फिर हलवाई की शॉप पे मैं खुद कैसे बनाता हूँ। ये सारी वीडियो तो ऑलरेडी अपलोड है, अगर आपने नहीं देखा तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से देख सकते हो। आज मैं आप सभी को घर पे बनाना बताऊंगा मिल्क पाउडर से kalakand. चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है Soni kitchens में। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
मिल्क पाउडर से kalakand बनाना बहुत आसान है। सबसे पहले कोई भी पैन या फिर कढ़ाई आपने ले लेना है, उसमें हमें मिल्क पाउडर डालना है। मिल्क पाउडर मैंने यहाँ पे दो कप लिया है, यानी कि कप से आप सभी को मेज़रमेंट में आप सभी को बता रहा हूँ, तो आपने कोई भी कटोरी या कप घर का सेट कर लेना है, उसी से सारी चीज़ें हम जो मेज़र करेंगे। दो कप मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर लिया है, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हो। मैं यहाँ पे ज़्यादातर एवरीडे का यूज़ करता हूँ, लेकिन जो भी मेरे पास अवेलेबल होता है वही मैं यूज़ कर लेता हूँ। और एक कप हम डालेंगे इसमें दूध या फिर पानी भी डाल सकते हो, अगर आपके पास दूध नहीं है तो पानी भी डाल सकते हो। तो एक कप पानी डाला है मैंने और आधा कप इसमें हम डाल देंगे चीनी। चीनी की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हो, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है ज़्यादा कर सकते हो, कम मीठा पसंद है कम भी कर सकते हो। आप सभी को पता है कि मिल्क पाउडर में फ़ैट कम होता है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच घी डाला है। घी की जगह आप नॉर्मल जो कुकिंग ऑयल है आप ऑयल भी डाल सकते हो, घी भी डाल सकते हो। अब गैस ऑन नहीं करना है, अभी गैस मैंने ऑन नहीं किया है। इसको सबसे पहले अच्छे से मिक्स कर ले। जब ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए, मतलब गुठलियाँ वगैरह इसमें बिल्कुल हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस आप सिर्फ इसको मिक्स कर ले। गुठलियाँ अगर थोड़ी बहुत होंगी तो बाद में वो सेट हो जाएंगी। देखिए अब मैंने गैस को ऑन किया है, वो भी लो फ्लेम पे ऑन करना है गैस को। जब ये अच्छे से मिक्स कर ले उसके बाद ही ऑन करना है गैस को। लो फ्लेम पे हमें पकाना है इसको पाँच से छः मिनट में। ये जो हमारी kalakand है वो बन के रेडी हो जाएगी। तो पाँच से छः मिनट हमें इसको लो फ्लेम पे पकाना है। पाँच से छः मिनट में काफ़ी थिक हो जाएगा ये जो kalakand है, दिख रहा है आपको। अब इसमें क्या होता है कि जो सस्ती क्वालिटी का मिल्क पाउडर होता है उसमें तो दाना अपने आप बन जाएगा, लेकिन जो बढ़िया क्वालिटी का आप यूज़ करेंगे उसमें थोड़ा सा आधा चम्मच नींबू का रस डाल देना। नींबू के रस से क्या होगा कि इसमें दाने दाने जैसे kalakand में दाने होते हैं ना, वैसे बन जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से जो दाने इसमें बनने लग जाएंगे। वैसे जैसे ही आप नींबू का रस डालेंगे और ये काफ़ी मतलब जैसे गर्म होना स्टार्ट होगा तो इसमें दाने दाने जैसे छोटे छोटे बन जाएंगे। तो कुछ मिल्क पाउडर होते हैं जिसमें दाने अपने आप ही बन जाते हैं, मतलब आपको कोई भी इसमें अलग से डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप नींबू वगैरह डालें उसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। जो सस्ते वाले होते हैं उसमें अपने आप ही बन जाते हैं। जो बढ़िया क्वालिटी का होता है मिल्क पाउडर उसमें थोड़ा सा हो सकता है कि दाने ना बने, तो आप नींबू का रस थोड़ा सा डालना है बस, वो बिल्कुल थोड़ा सा एक दो ड्रॉप डाले बस। ये देखिए थोड़े से जो गोल गोल दाने हैं आप सभी को इसमें दिखाई देने लग गए होंगे। काफ़ी बढ़िया से इसमें दाने बन चुके हैं। अब हमें क्या करना है, इसको पकाना है। आप बीच में चाहो तो हाई फ्लेम कर सकते हो। थोड़ा सा इलायची का पाउडर मैं भूल गया था डालना, तो अभी डाल दे या फिर बाद में भी डाल सकते हैं। इलायची का पाउडर इसमें डाल देते हैं, या फिर आप इलायची का एसेंस भी डाल सकते हो, केवड़ा वाटर भी डाल सकते हो, या फिर रोज़ फ्लेवर अगर आपको चाहिए तो, तो इसमें रेड फूड कलर डाल के रोज़ एसेंस भी इसमें डाल सकते हो, या फिर रूह अफ़ज़ा भी इसमें डाल सकते हो। मतलब जो भी फ्लेवर आपको बनाना हो वो फ्लेवर आप इसमें डाल सकते हैं। तो हम नॉर्मली जो नॉर्मल जैसे kalakand होता है, वाइट kalakand, सेम वही बनाने वाले हैं। तो नॉर्मल वाइट kalakand बनाने के लिए बस सिंपली हमें इसको पकाते रहना है। बस पाँच से छः मिनट पकाएंगे तो ये देखिए इस तरीके से ये काफ़ी ज़्यादा थिक हो जाएगा। जैसे जो हमने एक कप दूध डाला है ना, एक कप दूध और जो चीनी है उसको हमें सुखाना है, मतलब उसको दूध को रिड्यूस करना है। अच्छा, अगर आपको थोड़ा सा सॉफ्ट kalakand पसंद है, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं, बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं, ठीक ठाक अगर आपको पसंद है तो इस टाइम पे आप गैस बंद कर सकते हैं और इसको बर्फ़ी की तरह आप सेट कर सकते हैं। या फिर आपको बिल्कुल जमी हुई परफेक्ट बर्फ़ी की शेप में अगर पसंद है तो थोड़ा सा और पका लीजिए बस। अब मैं गैस को बंद कर देता हूँ क्योंकि सॉफ्ट kalakand हम बनाने वाले हैं। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं, मतलब ठीक ठाक जैसे हलवाई की शॉप पर होता है वैसे ही। इसको एक मिनट के लिए ठंडा करना है, बस ठंडा होने देते हैं। तब तक हम क्या करते हैं, ट्रे रेडी कर लेते हैं जिसमें हम बर्फ़ी की तरह इसको सेट करने वाले हैं। तो कोई भी ट्रे लेना है या फिर थाली यूज़ कर सकते हो, प्लेट यूज़ कर सकते हो, जो भी आपके पास है बर्फ़ी सेट करने के लिए आप यूज़ कर सकते हो। उसमें थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस करें और जो हमारा kalakand है इसी के अंदर हमें डाल देना है। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा ही ठंडा करना है, बहुत ज़्यादा इसको ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये बिल्कुल टाइट होने लग जाएगा, मतलब बिल्कुल सेट, इसको सेट करना है। तो सेट करने के लिए अभी अपने आप ही इसको ठंडा होने देना है। ये देखिए मैंने इसको सेट कर दिया है इसी ट्रे में और ये अपने आप बिल्कुल जैसे ही कूल डाउन हो जाएगा, मतलब आधे घंटे के एक घंटे के बाद, तो ये बिल्कुल बर्फ़ी की ज़रा पीसेस में आप इसको कट कर सकते हो। तो इसके ऊपर मैंने कटे हुए पिस्ता, बादाम, जो भी आप इसको पसंद, जो भी आपको पसंद हो वो आप इसके ऊपर डाल सकते हो। चांदी का वर्क भी आप इसके ऊपर लगा सकते हो, जो हलवाई यूज़ करते हैं वो भी आप इसमें लगा सकते हो। तो ऐसे ही दो तीन घंटे के लिए या फिर एक घंटे के लिए आपको रख देना है। तो दो घंटे के बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसको। ये देखिए दोस्तों, दो घंटे हो चुके हैं। दो घंटे के बाद हमारा जो kalakand है वो बिल्कुल परफेक्ट सेट हो चुका है। अब ये बिल्कुल कट करने के लिए रेडी है। तो कट करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना, जैसे भी आपको पीसेस पसंद हो या फिर जो भी आप पीसेस में कट करना चाहो या छोटे बड़े जैसे भी थिकनेस वगैरह आप रखना चाहो उस तरीके से आप इसके जो पीसेस है आप इसको कट कर सकते हो। और ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट जूसी है, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं है कि आपकी जो बर्फ़ी का पीस है वो पीस ना बने, मतलब पीस की तरह ही है, बिल्कुल बर्फ़ी के पीस की तरह ये बनेगा बिल्कुल। जैसे ही आप इसको कट कर लो, नीचे से इस तरीके से आप चाकू मारोगे तो ये बिल्कुल निकल के आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से काफ़ी बढ़िया है, अंदर से आप देख सकते हो नीचे से काफ़ी जूसी है, इसके अंदर से थोड़ा सा पानी पानी आपको दिख रहा होगा। इसको हमने बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं बनाया है, आप चाहो तो और भी ज़्यादा टाइट कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सॉफ्ट ही बनाया है। तो आप इस तरीके से सॉफ्ट बर्फ़ी, सॉफ्ट kalakand आप घर पे आसानी से सिर्फ मिल्क पाउडर से बना सकते हो। मैंने मिल्क पाउडर में एक कप दूध मिक्स किया था, आप दूध को स्किप करके पानी भी डाल सकते हो अगर आपके पास दूध नहीं है तो। तो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइए ज़रूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि आपको हमारी आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आप सभी को मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।